सपने तो हम हजार देखते हैं, लेकिन पूरा कोई एक ही हो पाता है। जी हाँ, सपने देखने के लिए हम कभी डॉक्टर बनने का सपना देखते हैं, तो कभी इंजीनियर बनने का सपना देखते हैं, तो कभी अधिकारी बनने का सपना देखते हैं, तो कभी दरोगा बनने का सपना देखते हैं, तो कभी रेलवे में चल रहे टीटी को हम लोग देखते हैं, तो कभी टीटी बनने का सपना देखते हैं, तो कभी बैंक अधिकारी बनने का सपना देखते हैं, तो कभी अपने राज्य के मुख्यमंत्री बनने का सपना देखते हैं, तो कभी कभी हम लोग अपने गांव के ही मुखिया बनने का सपना देखते हैं। यानी कि हम लोग सपना तो हज़ार देख लेते हैं, लेकिन पूरा कोई एक ही हो पाता है। पता है क्यों? क्योंकि उसके पीछे हमारी मेहनत और लगन छिपी हुई होती है। जी हाँ, आज की क्लास 12 इंग्लिश में हम लोग लेसन जो 4 पढ़ने वाले हैं, ये भी किसी का देखा हुआ एक सपना है, जो किसी के अन्याय के प्रति न्याय का ख्याल रखने का सपना है। तो फाइनली स्वागत है आप सभी को Gyapan Academy के इस नए लेटेस्ट और धमाकेदार वीडियो में। ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट और आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से पावरफुल साबित होने वाला है। क्यों? क्योंकि आज के इस वीडियो में हम क्लास 12 इंग्लिश के फोर्थ लेसन, जी हाँ फोर्थ लेसन, जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है, ये इस वीडियो में हम लोग समाप्त करने वाले हैं। वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरे इंटरेस्ट के साथ देखना है। अच्छा लगे तो अंत में लाइक करके जाना है और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा ताकि इस वीडियो का फ़ायदा वो भी उठा सकें। मुझे पता है कि आप लोग हो सकता है कि किसी न किसी मतलब सोर्स से इस चैप्टर को आप पढ़ लिए होंगे, बट यहाँ पढ़ने के बाद आपको जो नॉलेज मिलने वाला है ना, जो आपके अंदर तजुर्बा और जो आपके अंदर कॉन्फिडेंस आने वाली है ना, मैं यकीन दिला रहा हूँ कि आप कभी भी ज़िंदगी में नहीं भूलेंगे कि हाँ, हमने जो Abadat Sir के माध्यम से इंग्लिश का समरी पढ़ा, ये फोर्थ चैप्टर का, ये काफ़ी जो है ना दिमाग में परमानेंट के लिए बैठ जाने वाला है। तो फाइनली चलिए बिना देर के हम लोग इस चैप्टर की शुरुआत करते हैं। तो अगर बात करें क्लास 12 इंग्लिश के ये फोर्थ चैप्टर, जो कि मैंने 3 चैप्टर पढ़ा रखा है, अब ये फोर्थ चैप्टर हम लोग पढ़ने जा रहे हैं। इस चैप्टर का नाम है I have a dream. पता है I have a dream को हिंदी में कहते हैं मेरा एक सपना। इस चैप्टर का नाम मेरा एक सपना क्यों पड़ा? जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में ही बताया कि ये एक सपना है और ये सपना किसी ऐसे व्यक्ति के द्वारा देखा गया सपना है जिस सपने को अपने चैप्टर के नाम में तब्दील कर दिया और इस चैप्टर का नाम पड़ गया I have a dream. और ये सपना देखते हैं किसी के अन्याय के प्रति न्याय दिलाने का सपना, ठीक है ना। और यह एक स्पीच है और ये स्पीच कब दिया गया था, तो किसी प्लेटफॉर्म पर दिया गया था। ये सारी बातें हम वीडियो के पूरा जो है ना प्रत्येक जो है ना मोमेंट पर हम करने वाले हैं। प्रत्येक लाइन में हम आपको पूरे के पूरे जो है ना लाइन बाय लाइन से हम पूरा का पूरा नॉलेज देना चाहते हैं। तो वीडियो के साथ बने रहिए, सुनिए। देखिए I have a dream, जिसको हिंदी में कहेंगे मेरा एक सपना, ये एक स्पीच है। तो ध्यान में रखिएगा कि आपको चैप्टर का नाम दे देता है और ऑब्जेक्टिव में पूछ लेता है कि यह एक स्पीच है कि ऐसे है कि क्या है। जो भी अदर क्लास में किसी भी तरीके का सवाल अगर पूछ दे तो आपको जवाब देना है कि I have a dream एक स्पीच है। अच्छा, राइटर का नाम पूछ सकता है कि I have a dream, यानी कि who is the writer of I have a dream, यानी I have a dream के राइटर कौन है, तो बोलिएगा मार्टिन लूथर किंग जूनियर। ये एक बेपिस्ट है। बेपिस्ट किसको बोलते हैं? जो ईसाई दीक्षा गुरु होते हैं उसी को, ठीक है ना, ईसाई के ज्ञान देने वाले होते हैं उसी को कहते हैं बैप्टिस्ट। अमेरिकन मिनिस्टर थे, ये अमेरिका के एक मंत्री थे और एक्टिविस्ट थे, आंदोलनकारी भी थे। अब आइए बात करते हैं इनकी जन्म की। तो इनका जन्म 15 जनवरी 1929 को हुई थी, लेकिन इनको मार दिया गया। ये मरे नहीं, इनको मार दिया गया। अगर मरते तो डायट लिखते हम, लेकिन इनको मारा गया। जिस तरीके से गांधी जी को मारा गया उसी तरीके से इनको भी रहस्यमयी तरीके से मार दिया गया। 4 अप्रैल 1968 यानी 4 अप्रैल 1968 को इनको अमेरिका का गांधी कहा जाता है। देखिए एक बात बताएं, जिसका छाप पड़ता है ना उसका मौत भी उसी तरीके से होता है। गांधी जी को भी रहस्यमयी तरीके से मार दिया गया, वो मरे नहीं, ठीक है ना। उसी तरीके से ये भी अमेरिका के अंदर गांधी कहे जाने वाले इंसान को भी, इनको खुद से मृत्यु नहीं हुई, भगवान ने इनको नहीं मतलब मौत दिया, बल्कि इनको किसी ने मौत के घाट उतार दिया, ठीक है ना। इसलिए हम एसिसिनेटेड लिखे हैं 4 अप्रैल 1968। अब आइए हम लोग चलते हैं। देखिए आपसे शॉर्ट समरी जो है ना पूछ लेता है, बहुत ही क्या बताएं कि चैप्टर चाहे कितना भी बड़ा हो, लेकिन शॉर्ट समरी का तात्पर्य यह है कि उस माने मान के चलिए कि एक बहुत बड़ी कहानी हो, उसको शॉर्टकट में सुना देना ही शॉर्ट समरी कहलाता है, लघु मतलब सारांश कहलाता है। तो देखिए इसका जो हम समरी दे रहे हैं ना, आपके दिमाग में फिट हो जाने वाला है, बारीकी से समझिएगा। देखिए इसका समरी क्या है कि I have a dream लिखिएगा आप, पता है एकदम जैसे ऑप्शन दिया रहेगा ना तो उसमें से I have a dream जैसे दिखेगा तो आप लिखिएगा इसी तरीके से जैसे मैं लिखवा रहा हूँ। I have a dream, मेरा एक सपना, is a speech, यह एक क्या है, भाषण है। वेन, जब मार्टिन लूथर किंग जूनियर डिलीवर्ड दिए थे on the steps of Lincoln Memorial in Washington DC, यानी वाशिंगटन डीसी के लिंकन मेमोरियल हॉल में जब इन्होंने ये स्पीच दिया था तब का यह I have a dream नामक ये चैप्टर का नाम पड़ा, ठीक है। ऑन अगस्त, अब ये कब दिए थे तो ऑन अगस्त 28 1963, यानी 28 अगस्त 1963 को दिया गया यह एक भाषण है। इसीलिए हम कहेंगे कि I have a dream नामक जो चैप्टर है यह एक भाषण है। His dream, उनका सपना, किसका बताइए, मार्टिन लूथर किंग का, ठीक है ना। मार्टिन लूथर किंग यानी his dream was Alabama. Alabama पता है क्या है, ये अमेरिका का एक मतलब राज्य ही है, ठीक है ना, संवैधानिक राज्य है। तो Alabama as a developed state, उनका एक सपना था कि वो अलाबामा को एक विकसित राज्य के रूप में देखना चाहते थे, free of racial distinction between the white and black. ये तो पहले जो है ना मैनिफेस्ट लिखना बहुत जरूरी होता है। इससे होगा ये कि एग्जामिनर जैसे ही देखेगा कि अरे यार मोटा मोटी विषय वस्तु लिख दिया, तो आप आगे कुछ लिखने में मिस्टेक भी किया ना तो आपको किसी तरह भी 5 नंबर दे ही देगा। तो सुनिएगा क्या इन्होंने लिखा कि उनका एक सपना था कि अलाबामा को विकसित राज्य के रूप में देखें, free of racial distinction between the white and black, काला और गोरा के बीच जो भेद चल रहा था ना उसके बीच पूरी की पूरी तरीके से ख़त्म हो जाए, वो इस तरीके से अलाबामा को देखना चाहते थे, क्योंकि अलाबामा में, ठीक है ना, निग्रो जाति रहते थे, ठीक है।
अब आइए बात करते हैं this announcement, यह घोषणा brought a ray of hope, ठीक है ना, ये घोषणा एक आशा की किरण जगा दी among million of Negro brothers, यानी निग्रो के जितने भी जनजाति थे, जितने भी निग्रो ब्रदर थे, उन सभी के बीच ये भाषण आशा की किरण जगा दी। कोई तो है, कोई तो बंदा है जो हम सभी के अन्याय के प्रति न्याय का सवाल उठा रहा है, कोई तो है जो अमेरिका के जो मान के चलिए कि जो राज करने वाले जो राजा हैं उनके बीच हाथ उठा रहा है और वो हमारे हक के प्रति वो लड़ रहा है। कोई तो बंदा है जो हमारे अन्याय के प्रति अपना दामन जो है ना उठाया है, कोई तो है। तो इन लोगों के अंदर क्या हुई, एक आशा की किरण दिखाई दी। तो इसीलिए मैं यहाँ पर लिखा हूँ कि this announcement, यह घोषणा brought a ray of hope, ये एक आशा की किरण जगा दी among million of Negroes brother, जो अलबामा में बहुत सारे निग्रो जाति रहते थे ना, इन निग्रो भाइयों के बीच एक आशा की किरण जगा दी। कौन? ये मार्टिन लूथर किंग जूनियर जब अपना स्पीच में इस बात को कहा कि हम चाहते हैं कि निग्रो को जो है ना, निग्रो के साथ जो काला और गोरा के बीच भेदभाव चल रहा है वो खत्म हो जाए, तो ये इनके बीच जो है ना एक आशा की किरण जगा दी। एंड और वर्कर्स, और जो उसमें काम कर रहे इंसान थे जो निग्रो जाति के ही थे, ठीक है ना, उनके अंदर भी ये आशा की किरण जगा दी। Not only so but, इतना ही नहीं, सुनिएगा देखिए मैं कितना सिंपल इंग्लिश लिखा हूँ, जो हमारे और आपके बीच बोली जाने वाली इंग्लिश है ना, बस उसी भाषा में मैं लिखा हूँ। Not only so but, इतना ही नहीं, those who were living a slave's life, जो जिल्लत की जिंदगी जी रहे थे, देखिएगा those who were living, जो जी रहे थे ए स्लेव्स लाइफ, जिल्लत की जिंदगी, ठीक है ना, we are given hope of living a free life, उनको स्वतंत्र जिंदगी जीने की आशा दिला दी। ठीक है, तो चलिए अब इसके बाद वाला हम लोग जो है ना कि मतलब पैराग्राफ को समझते हैं, इतना तक ले लीजिए स्क्रीन शॉट। तो चलिए बिना देर के हम लोग नेक्स्ट पैराग्राफ के प्रत्येक लाइन की हिंदी को समझ लेते हैं बहुत ही आसानी से। देखिएगा यहाँ पर क्या है, कहा कि बट लेकिन ए सेंचुरी लेटर, माने पता है सब कुछ करने के बाद भी, माने ये भाषण देने के बाद फिर भी, बट लेकिन ए सेंचुरी लेटर माने सदियों बीतने के बाद, we find कौन, माने ये जो मार्टिन लूथर किंग थे उन्होंने जो भाषण दिया, भाषण देने के बाद उनको लगा कि अब इसके प्रति जो है ना जनता जागरूक हो जाएगी और गोरा और काला का भेद खत्म हो जाएगा। लेकिन उन्होंने क्या था, लेकिन ए सेंचुरी लेटर यानी सेंचुरी बीतने के बाद भी we find, हम लोग पाते हैं, माने डैट, वो कह रहे हैं कि हम लोग पाते हैं that the Negroes are still bound in the shackles of discrimination. उन्होंने देखा कि अरे यार सेंचुरी बीत गए फिर भी देख रहे हैं कि काला और गोरा के बीच भेदभाव उसी तरीके से है और काला गोरा के भेदभाव के बेड़ियों में वे लोग जकड़े हुए हैं अभी भी, ठीक है ना। एंड सिग्रीशन यानी डिस्क्रिमिनेशन एंड क्या हुआ, सिग्रेशन का मतलब होता है भेदभाव और शेकल्स मतलब होता है बंधा हुआ। तो यानी कि निग्रोज देखा मतलब क्या हुआ, मतलब कि हमारे जो मार्टिन लूथर किंग थे वो सेंचुरी बीतने के बाद भी आकर के देखा कि अरे यार ये तो निग्रो वाले अभी भी काला और गोरा के भेदभाव की बेड़ियों में जकड़े हुए हैं, ठीक है। Instead of fulfilling its duties and providing facilities, उन्होंने कहा कि instead of fulfilling its duties and providing facility to the Negroes, America is torturing them. यानी इन्होंने अमेरिका को कहा, माने पूरे लोगों के बीच कहा कि अरे यार अमेरिका को, ठीक है ना, निग्रो की ज़रूरतों को पूरा करने के बदले में, instead of fulfilling its duty, वो अपना कर्तव्य का पालन करने के माने करना चाहिए, उनको अपने कर्तव्य का पालन करना चाहिए, उन लोगों को फैसिलिटी देना चाहिए, तो उसके बदले में ये टॉर्चर कर रहा है, ठीक है, torturing them. Seeing this condition, ये माने सिचुएशन देखने के बाद King says, Martin Luther King कहते हैं, ठीक है ना, डैट कि if we continue to sit quietly like this, अगर हम इसी तरीके से शांत बैठे रहें, the Negro will not get justice, Negro को न्याय नहीं मिलेगा। If we don't raise our voice, अगर हम लोग अपनी आवाज़ को नहीं उठाएं, ठीक है, against social discrimination the Negroes will not feel free. अगर हम लोग आवाज़, ठीक है ना, निग्रो के खिलाफ अगर हम लोग समाज के प्रति अगर आवाज़ हम लोग अपना ना उठाएं तो हमारा समाज में निग्रो के बीच काला और गोरा का भेदभाव, निग्रो का मतलब क्या हुआ, अमेरिका का काला आदमी को ही क्या बोला जाता है, निग्रो बोला जाता है। तो निग्रो के खिलाफ अगर हम लोग अपनी आवाज़ को ना उठाएं, अपने हाथों को ना उठाएं, अपने आप को मतलब उसके प्रति हम लोग थोड़ा सा समय ना दें, तो जाहिर सी बात है कि वो लोगों का मतलब जो है ना डिस्क्रिमिनेशन कभी एंड नहीं होगा, वो लोग अपने आप को कभी स्वतंत्र फील नहीं करेगा। आगे देखिए क्या लिखते हैं, ही मार्टिन लूथर किंग जूनियर, यानी कि मार्टिन लूथर किंग कहते हैं, से डैट कहते हैं कि considering Negroes as a weak, यानी कि निग्रो को कमजोर समझना is dangerous, यह खतरनाक है, फॉर the nation, राष्ट्र को, माने राष्ट्र के प्रति ये खतरनाक है, यानी कि निग्रो को कमजोर समझना और काला गोरा के भेदभाव जो चल रहा है उसी तरीके से छोड़ देना ज्यों कहते हो, ये हमारे राष्ट्र के लिए बहुत ही खतरनाक है। He says, उन्होंने कहा, माने वो कहते हैं that this year 1963, यानी जो 1963 का ये जो साल है, is not the end, ये समाप्त होने वाली नहीं है, ऑफ the struggle, ये संघर्ष का ये अंतिम साल नहीं है, बट लेकिन it is It is beginning, यह तो शुरुआती है, ऑफ ए न्यू रिवोल्यूशन, क्रांतिकारी का एक नई शुरुआत है, which will still continue, जो तब तक चलती रहेगी, अनटिल, जब तक, डिस्क्रिमिनेशन अगेंस्ट निग्रो एंड्स, जब तक कि निग्रो के माने निग्रो के बीच जो ये आवाज़ उठाए थे, निग्रो का भेदभाव खत्म ना हो जाए तब तक ये जो है ना आंदोलन और ये क्रांतिकारी चलती रहेगी। He says that, उन्होंने कहा या वो कहते हैं कि this revolution, यह क्रांतिकारी या मतलब जो है ना कि कंपेन, ये जो अभियान है, ये जो है ना माने कहीं ना कहीं से ये आवाज़ जो है ना, रिवोल्यूशन मतलब एक तरीके का आवाज़ समझिए, एक तरीके का समझिए तो मतलब आंदोलन समझिए, ठीक है ना। तो he says that this revolution, यह आंदोलन will continue, चलता रहेगा, पीसफुल, शांति से। देख रहे ना, जहाँ शांति की बात आ जाए तो समझ लेना कि वो इंसान जो है ना अहिंसा के पुजारी है, वो बिल्कुल गांधी जी के नक्शे कदम पर चलने वाला व्यक्ति है। तो उन्होंने कहा कि पीसफुल चलता रहेगा। He says that, उन्होंने कहा कि we will face the evil doers, वो उन शैतानों को हम लोग बहुत ही अच्छे तरीके से फेस करेंगे, विथ गुड बिहेवियर, माने हम लोग अपने अच्छे व्यवहार से उस जो है ना निर्दयियों को फेस करना है, ठीक है ना। Because, क्योंकि all the Americans are not same, क्योंकि अमेरिका में रह रहे सभी लोग सेम नहीं है, सभी लोग एक तरह नहीं है। Some people believe in white people, कुछ लोग ऐसे हैं जो वाइट लोगों में बिल्कुल विश्वास रखते हैं, डैट दी, और कहते हैं डैट कि their and our destination is same, उनका और हमारा सोच जो है ना और व्यवहार जो है सेम टू सेम मिलता जुलता है। तो I hope कि यहाँ तक जो भी हमने प्रत्येक लाइन को लाइन बाय लाइन से हिंदी करके समझाने की कोशिश किया, आपके दिमाग में फिट हो गया होगा। तो चलिए बिना देर किए, ठीक है ना, हम लोग नेक्स्ट पैराग्राफ को, और हो सकता है कि इस वीडियो का लास्ट पैराग्राफ होगा और इस शॉर्ट समरी का लास्ट पैराग्राफ होगा, तो बिना देर के इसका भी ले लीजिए स्क्रीन शॉट। तो चलिए बिना देर किए हम लोग इस चैप्टर का the end करते हैं, और the end वाली जो पैराग्राफ है इसको भी हम लोग लाइन बाय लाइन से प्रत्येक पैराग्राफ को हिंदी में हम लोग समझ लेते हैं। देखिएगा, कह रहा है एनीवे, जो कुछ भी हुआ बहरहाल, किंग सेज, किंग कहते हैं we should go for the house with the hope, हम लोगों को घर तो जाना है और हम लोगों को घर जाना चाहिए, लेकिन पूरी आशा और विश्वास के साथ जाना चाहिए। डैट कि we will definitely succeed, हम लोग जरूर सफल होंगे, and we will get justice, और हम लोग न्याय के प्रति जो है ना हम लोग जाएंगे। He says that, वो कहते हैं कि in spite of so many difficulties, माने कितना भी समस्या क्यों ना आ जाए, I still have a dream, तो भी मेरा यह एक सपना रहेगा कि हम लोग निग्रोस के अन्याय के प्रति जो है ना आवाज़ उठा करके और उसको न्याय दिलवा करके ही घर वापस जाना है। डैट कि one day social equality will, माने काहे लिए, ताकि एक दिन social equality will definitely come, ताकि सामाजिक एकजुटता आ सके, एंड और we will all sit together, ताकि हम लोग सभी समाज के जितने भी जान रखने वाले प्राणी है, जितने भी हम लोग मनुष्य हैं, एक साथ बैठ सकें ऑन the same table, एक ही टेबल पर। ये नहीं कि निग्रोस के लिए अलग टेबल रहेगा और दूसरे जनजाति के लिए अलग टेबल रहेगा और दूसरे प्रजाति के लिए अलग टेबल रहेगा, ऐसा नहीं होना चाहिए। विथ our fundamental rights, अपने पूरे अधिकार के साथ एक टेबल पर हम लोग सभी एक साथ बैठ सकें। His dream is that, उनका सपना है कि ब्लैक एंड वाइट चिल्ड्रेन, जो भी काला और गोरा बच्चे हैं, इन अलबामा, अलबामा के अंदर, वॉक टुगेदर, एक साथ चले, होल्डिंग हैंड्स, अपने हाथ को हाथ जुटा करके। His dream is that, उनका एक सपना है कि डिस्क्रिमिनेशन बेस्ड ऑन कलर, जो डिस्क्रिमिनेशन, जो भेदभाव रंग पर चल रहा है, जाति पर चल रहा है, should end, ये समाप्त हो जानी चाहिए। And everyone should come together in one group, और सभी के सभी एक साथ एक समूह में हो जाए, एक जमात में हो जाए। तो ये रहा आपका क्लास 12 इंग्लिश का फोर्थ लेसन का प्रत्येक लाइन का हिंदी और पूरे चैप्टर का ये शॉर्ट समरी। जी हाँ, आपके एग्जाम में अगर पूछ देगा ना तो बाबू ऐसे ही लिख करके आइएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।